In this video, I am going to share with you all the lifetime worldwide box office collection of Bollywood film चाची 420 दोस्तों मुवी चाची 420 जो रिलीस हुई थी 19 December 1997 को ये एक Bollywood comedy movie है जिसको 5 में से 3.5 star की rating दी गई थी इसके director और producer है कमल हासन जी इसके अगर मैं writer की बात करूँ तो वो है गुलजार जी अब बात करते हैं कास्ट की फिल्म गंदर कमल हासन जी तब्बू, अमरिश पूरी, ओम पूरी, परेश रावल, फातिमा सनाशेक, आईशा जुलका, नसर और साथ इसमें नसर आये थे जौनी वॉकर ये सब इसमें lead role में और supporting role में नसर आये थे अब बात करते हैं फिल्म जो है, बतारिक के फिल्म चाची 420, ये 1996 में टमिल फिल्म, अवे शन मुगी का रेमिक है अवे शन मुगी, और खास बात ये है कि दोनों ही फिल्मों में कमल हासन जी, lead role में नसर आये थे और फिल्म चाची 420, जिसके डारेक्टर है कमल हासन जी, ये कमल हासन की ऐसा डारेक्टर debut film थी, यानि कि पहली फिल्म थी अब बात करते हैं basic story के, तो फिल्म में कमल हासन और तब्बू, दोनों एक दूसरे से बहुत प्यार तो नहीं करते लेकिन दोनों के बीच, दोनों husband wife होते हैं, लेकिन दोनों के जगडे की वज़से, दोनों के बीच divorce का case चलता है अब इनके बेटी भी होती है, बेटी जो होती है फातिमा सना शेक, लेकिन बेटी नहीं चाते कि उनकी मम्मी पापा अलग हो यानि कि मम्मी पापा का divorce हो ऐसा बेटी नहीं चाती, वो चाती है कि दोनों साथ में रहे, यानि कि तीनों साथ में रहे, मा, बेटी पाप, तीनों साथ में रहे अब ऐसे में क्या होता है जो इन दोनों की जगड़े के वज़ से जो इनका divorce का case चलता है तो ऐसे में इस case के चलते इन सबको अलग-अलग घर में रहना पड़ता है यानि कि तब्बू अपनी बेटी के साथ अलग घर में रहती है और कमल हसन अलग घर में अकेले रहते हैं अब ऐसे में एक बार तब्बू को अपनी बेटी के देख भल के लिए एक caretaker के जरूरत होती है और ये बात पता चलती है कमल हसन को जिनको मोका मिल जाता है अब ऐसे में कमल हसन जो अपना जो get up है वो आदुमी से एक औरत में बदल लेते हैं अब क्या ऐसे में जो कमल हसन अपनी बेटी का caretaker बन कर तबू के घर जा सकते हैं या नहीं ये सब आपको फिल्म देखकर पता चलेगा और क्या अगर वो get up change करते हैं ऐसे वो पकड़े जाएंगे या नहीं जो भी है ये सब आपको फिल्म देखकर पता चलेगा अब बात करते हैं collections की तो फिल्म का 19 करोट 58 लाक रूपीज का इंडिया से बाहर overseas market में 50 लाक 50 लाक रूपीज की collection की थी और सब कुछ include करके फिल्म का lifetime worldwide जो total gross collection था 20 करोट 8 लाक रूपे का 20 करोट 8 लाक का रही बात budget तो इसका budget था 4 करोट का अब 4 करोट 50 लाक के budget के हिसाब से फिल्म का जो इंडिया का lifetime net collection था 11 करोट 42 लाक का उस हिसाब से अगर हम word it की बात करें यानि के hit और flop की तो आपको बता दिके फिल्म चाची 420 बॉक्स आफिस पर blockbuster साबित होई थी फिल्म की official word it था worldwide blockbuster की और बता दिके फिल्म की गानों क बात करें तो गानों की album में total पांच गाने थे गानों को compose क्या तो विशाल भर्दवाज ने और कुछ गाने सूपर इठ साबित हुए थे गाने के चुलिरिक्स होते हैं वो लिकेता फिल्म के writer गुलजार जीने तो चलिए दोस्तों इसी के साथ इस वीडियो में फिल्हाल इ है हिंदू